हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज का अध्याय है कहानी लेखन, स्टोरी राइटिंग। बच्चों, आपने बचपन में दादी या नानी से कहानियाँ तो सुनी होंगी। कहानियाँ सुनना और सुनाना सभी को अच्छा लगता है। कहानी लिखना भी एक कला है। अभ्यास करने से आप भी कहानियाँ लिख सकते हैं। तो बच्चों, पढ़ते हैं पहली कहानी, चतुर खरगोश। बच्चों, इसमें हम देखेंगे कि कहानी कैसे लिखी जाती है। किसी जंगल में एक शेर रहता था। जब भी उसे भूख लगती थी, वह जानवरों को मारकर खाता था। जंगल के सभी जानवर उससे बहुत भयभीत रहते थे। धीरे-धीरे जंगल में जानवरों की संख्या कम होने लगी। एक दिन जंगल के सभी जानवर मिलकर शेर के पास गए और उससे निवेदन किया, हे जंगल के राजा, आप नाहक हम जानवरों का वध करते हैं। जंगल में हमारी संख्या धीरे-धीरे कम होने लगी है। आपके आहार के लिए एक जानवर प्रतिदिन आपके पास आ जाया करेगा। शेर ने सोचा, चलो ठीक है, शिकार के लिए दौड़ भाग नहीं करनी पड़ेगी। उसने कहा, ठीक है, किंतु ध्यान रहे, जिस दिन मेरे पास आहार के लिए कोई जानवर नहीं आया, उसी दिन से मैं जानवरों को मारना प्रारंभ कर दूंगा। उस दिन से रोज एक जानवर शेर का आहार बनने लगा। एक दिन एक खरगोश की बारी आई। वह खरगोश बहुत चतुर था। वह रास्ते में ही उछल कूद करता रहा। शेर से बचने का उपाय सोचता रहा। वह काफी देर से शेर के पास पहुंचा। उसे देखते ही शेर दहाड़ा, अरे दुष्ट, एक तो तू इतना छोटा है, दूसरे इतनी देर से यहाँ आया। खरगोश ने हाथ जोड़कर प्रार्थना की, हे वनराज, मुझे एक दूसरा शेर रास्ते में मिल गया था। वह अपने आप को इस जंगल का राजा बता रहा था। बड़ी मुश्किल से उससे पीछा छुड़ाकर आपके पास तक पहुंचा हूँ। खरगोश की बात सुनकर शेर आग बबूला हो गया। उसने कहा, चल पहले उसी का काम तमाम करता हूँ, बाद में तुझे खाऊंगा।
खरगोश शेर को एक कुएँ के पास ले गया। उसने शेर से कहा, शायद आपके भय से वह दुष्ट इस कुएँ में छिप गया है। शेर ने कुएँ में झाँक कर देखा। उसे अपनी परछाई कुएँ में दिखाई पड़ी। वह उस परछाई को दूसरा शेर समझकर उसे सबक सिखाने के लिए कुएँ में कूद पड़ा और फिर कभी नहीं निकल पाया। इस प्रकार चतुर खरगोश ने दुष्ट शेर से जंगल के सभी जानवरों की रक्षा की। बच्चों, इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? विपत्ति में धैर्य एवं विवेक से काम लेना चाहिए। बच्चों, पढ़ते हैं दूसरी कहानी, प्यासा कौआ। एक कौआ था, वह प्यासा था। पानी की खोज में वह इधर-उधर उड़ रहा था। एक बगीचे में पेड़ के नीचे उसे एक घड़ा दिखाई दिया। कौआ घड़े के पास आया। उसने देखा कि घड़े में पानी कम है। उसकी चोंच पानी तक नहीं पहुँच पा रही थी। कौए ने कुछ सोचा। उसकी नज़र पास ही पड़े कंकड़ पत्थरों पर गई। वह एक एक करके कंकड़ घड़े में डालने लगा। घड़े का पानी धीरे-धीरे ऊपर आ गया। कौए ने जी भरकर पानी पिया और प्यास बुझाकर उड़ गया। बच्चों, इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? परिश्रम ही सफलता की कुंजी है। चलो बच्चों, पढ़ते हैं तीसरी कहानी, सच्चा मित्र। सागर और अजय अच्छे मित्र थे। एक बार दोनों एक जंगल में घूम रहे थे। बातें करते करते वे जंगल में दूर तक निकल गए। अचानक दोनों मित्रों ने एक भालू को आते देखा। वे भालू को देखकर डर गए। सागर ने अजय की परवाह नहीं की और उसे छोड़कर एक पेड़ पर चढ़ गया। उसने यह भी नहीं सोचा कि अजय को तो पेड़ पर चढ़ना ही नहीं आता है। अब बेचारा अजय करे तो क्या करे। उसने जमीन पर लेटकर अपनी आँखें बंद कर ली। उसने अपनी सांस भी रोक ली। भालू अजय के पास आया। उसने अजय को सूंघा और उसे मरा हुआ समझा। मरे हुए लोग या जानवर पर भालू हमला नहीं करता, इसलिए वह आगे बढ़ गया।
भालू के जाने के बाद सागर पेड़ से नीचे उतरा। उसने अजय को उठाया और पूछा, भालू ने तुम्हें सूंघा तो क्या कहा? भालू कह रहा था कि सच्चा मित्र वही है जो विपत्ति में तुम्हारे काम आए। इतना कहकर अजय वहाँ से चल पड़ा। तो बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको सभी कहानियाँ समझ आ गई होंगी। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।